नमस्कार बहुत स्वागत आपका इस्पेशल रिपोर्ट में मैं हूँ आपके साथ शुतिश रवास्तो सबसे पहले इस्पेशल रिपोर्ट में बात इसराइल पर हमले की क्योंकि इसराइल पर ऐसा हमला हुआ है जो 7 अक्टूबर के बाद नहीं हुआ था हिजबुला ने इ देखे रपोर्ट इस राइल में ये एक काला रविवार है साथ अक्तूबर 2023 के बाद इसराइल पर सबसे बड़ा हमला हुआ है मिजाइल अटाक हुआ है रॉकेट अटाक हुआ है ऐसे वीडियो इसराइल में वाइरल हो रहे हैं जिन पर हिस्गुल्ला की छाप लगी हुई है एक साथ इतने हमलों को देखकर नेतन याहू और उनके वार क्याबिनेट में खलबली मच गई है क्योंकि हिस्गुल्ला ने इसराइल को उस शहर पर हमला किया है जो आबादी के लिहाज से तलवीव के बाद इसराइल का दूसरा सबसे बड़ा शहर है ये है हाइफा हाइफा यानी इसराइल की सबसे बड़ी बंदरगा हाइफा मतलब इसराइल का सबसे बड़ो अध्योगी कि लाथा हाइफा मतलब डिफेंस इंडस्ट्री हाइफा मतलब इसराइल की अर्थ्रवस्था की रीर क्या हाइफा पर हुआ हमला इस बुल्ला का पेजर बम वाले अटैक का बदला है क्या हाइफा को हिलाकर इसराइल को हिजबुल्ला ने सबसे बड़ी वार्णिंग दे दी है हिजबुल्ला ने इसराइल को उस अट्टे को टार्गेट बनाने का दावा किया है जहां से फाइटर जेट उड़कर लिबनान पर बंबारी कर रहे है इस बुल्ला ने अपना बड़ा टार्गेट इसराइल रमाद डेविड एरबेस को बनाया है ये एरबेस हाइफा से करीब 20 किलोमीटर दक्षिनपूर में है मैप पर देखिए यहाँ पर हाइफा है और यहाँ पर है इसराइल का बहुत ही खास और सीक्रेट रमाद एरबेस ये दोनों जगा लिबनान बॉर्डर से 70 से 80 किलोमीटर के दायरे में है रमाद एरबेस पर इसराइल एरफोर्स के F-16 फाइटर जेट की 3 स्कौर्डरन तैनात है यानि 50 से ज्यादा F-16 इसी एरबेस पर तैनात है रमाद एरबेस पर इसराइल की दो ड्रोन स्कौर्डरन भी है जिनके मदद से दक्षिणी लिबनान में बंबारी की जाती है इस एरबेस और आसपास के इलाके में हिजबुला ने 100 से ज्यादा रॉकेट दागे है हिजबुला का दावा है कि उसने Fadhi 1 और Fadhi 2 रॉकेट से हमला किया है यह ऐसा रॉकेट है जिसको पहली बार इस्तेमाल किया गया है Fadhi 1 220 mm वाले कैलिबर का रॉकेट है और उसकी रेंज 80 km है जबकि फादी 2 302 मिली मीटर कैलिबर का रॉकेट है और इसकी रेंज 105 किलो मीटर बताई जा रही है फादी रॉकेट सीरिया के M302 रॉकेट की नकल बताय जा रहा है लेकिन ये बात सच है कि हमास के 7 अक्तूबर वाले हमले के बाद से ये हिजबुल्ला का सबसे बड़ा हमला है इस अटाक में इसराइल का कितना नुक्शान हुआ है इस पर नेतन याहू अभी खामोश है लेकिन तस्वीरे बता रही है कि हिजबुल्ला का हमला कितना खतरनाक था क्या हिजबुल्ला ने हाइफा पर हमला करके पेजर बम वाले अटाक का बदला ले लिया है क्या हिजबुल्ला ने हाइफा को हिला कर इसराइल को सबसे बड़ी वार्णिंग दे दी है इस वक्त इसराइल में जैसे धारा 144 लागू है बाहर यानि सडक और बाजार में दस लोगों के एक जगा एकटे होने पर पाबंदी लगी है जबकि घरों या किसी बिल्डिंग के अंदर सौ लोगों को एक जगा होने पर मना किया गया है हिजबुल्ला के हमलों के बाद उत्तर इसराइल में बहुत ज़्यादा खौफ है गोलान की पहाड़ियों पर स्कूल बंद कर दिये गए है गलीली, हाइफा और बेतशीन इलाकों में स्कूल बंद करने का ओर्डर है जोलाई दोहजार चॉबिस में इस ड्रोन वीडियो को रिलीज करके हिजबुल्ला ने इसराइल को चौका दिया था तब हिजबुल्ला ने दावा किया था कि इसराइल के इंचिन जिलाके और उसके बड़े ठिकानों की तफसील उसके पास पहुँच चुकी है हिजबुल्ला ने इसराइल को डराने वाला वीडियो रिलेस किया तो नेतन याहू की सरकार के हाथ पाउं फूल गए नए ड्रोन वीडियो में हिजबुल्ला ने दिखाया है कि उसका एक ड्रोन इसराइल के ऊपर ओड़ रहा है दस मिनट की इस फुटेज में ड्रोन इसराइल के कई शहरों पर ओड़ा है 18 जून 2024 को हिजबुल्ला का जो ड्रोन इसराइल में घुसा वो कई खुफिया ठिकानों की तस्वीर खीच कर वापस लेबनान ले गया इसराइल उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाया ये ड्रोन उत्री इसराइल के किरियाच शमोना, नहरिया, सपद, कारमील, अफूला शहरों से लेकर इसराइल के हाइफा पूर्ट तक उड़ता हुआ दिखाये गया अब इसी ड्रोन पुटेज का इस्तिमाल करके हिस्बुल्ला ने इसराइल को काला रविवार वाला तोहफा दिया है या आग बता रही है कि हिस्बुल्ला ने जो वार्निंग दी थी वो वाकई बहुत खतरनाक थी दस मिनट के वीडियो में इस ड्रोन ने ऐसे ऐसे ठिकानों को फिल्माया है जिसे देख कर नेतन याहू को मुसाद समयत इसराइली सेना के हर कमांडर की मीटिंग बुलानी पड़ी हिस्बुल्ला के ड्रोन से हाइफा का पोर्ड भी रिकॉर्ड किया गया था इस वीडियो में इसराइली हत्यारों की कमपनी रफाइल का कॉम्पलिक्स भी फिल्माया गया था मिसाल के गुदाम एर डिफेंस सिस्टम पंडुबी कमांड सेंटर से लेकर कैई अड़े रिकॉर्ड किये गए इस वक्त इसराइल लिबनान बॉर्डर के करीब कैई इलाके खाली हो चुके हैं लिबनान के बॉर्डर के आसपास 60 किलोमीटर के दायरे में 30,000 की आबादी अपना घर छोड़ कर जा चुकी है लेकिन दहशत इसराइल में भी है उसके किरियाच शमोना जैसे शहर खाली पड़े है एक लाग से ज्यादा लोग दक्षन इसराइल की तरफ कूछ कर चुके है हाइफा जैसे शहर में भी डर पसरा हुआ है अब हाइफा और आसपास हुए रॉकेट अटैक ने युद्ध का तापमान बढ़ा दिया है इसराइल और हिजबुल्ला का अगोशित युद्ध अब घजा पर बंबारी जैसा खतरनाक होता जा रहा है बारवे महीने में इसराइल पर रॉकेट बाजी और लिबनान पर बॉम्बिंग से हालात ऐसे हैं कि शायद कोई दिन गुजरता हो दोनों में इसे एक पक्ष हमला नहीं करता है इसराइल और हिजबुल्ला के अगोशित युद में अब तक इसराइल के 26 नागरिक और 22 सैनिक हिजबुल्ला के हमलों में मारे गए हैं जबकि नसरल्ला के 502 लड़ा के अब तक मारे जा चुके हैं ये लिबनान के मिलिशिया को बड़ा जटका है इसलिए नसरल्ला और हिजबुल्ला धूनों आगबुला है पेजर बम वाले सीरियल ब्लास्ट के बाद हिजबुल्ला बड़ा बतला लेना चाहता है लेबनान और इसराइल के बीच ताजा हमलों के बाद युद पक्का माना जा रहा है क्योंकि हिजबुल्ला के टार्गेट पर अब इसराइल के ऐसे ऐसे मिलिटरी बेस हैं जिसकी नेतन याहू को उम्मीद भी नहीं थी